बाग की बाता तो हम बादमा करेंगे पर जहां तक गाम मा डिस्पेंसरी खोड़ने की बात है तो देखो भाई लोग गो मैंने विदायक जी से बात कर लिये पक्की और मैं यो आश्वासन दे रहा कि अपना काम हो जाएगा अरे प्रदान जी बेकार है सब तुम सबने मरना है जैसे तुमने मास्त नहीं पहना है ना कोरोना मार देगा तुमको जैसे मेरी बुगा वरी है न और जैसे मेरा माबा मरा है अबा सामू तेरा हो गया दिमाग खराब तेरी बुगा रहती थी सहर में और सहर की हवा में है जहर मारे गाउं की हवा में ना है यहां ना है कोई कोरोना मरोना समझ गया तुम नहीं समझोगे प्रदान जी यह वो डॉक्टर भी बोल रहा था जैसे लापर वाई तुम सब परत रहे हो ना कोई नहीं बचेगा प्रदान जी कोई नहीं बचेगा कोई नहीं बचेगा यह देखो अच्छी खासी विकास पाचर्चा हो रही थी अब रहने दिमाग खराब कर दिया यह कोरोना कोरोना करके अरे प्रदान जी काही का कोरोना वो तो पागल है अब बतो आ अच्छा हुआ आप सब लोग यहीं पर मिल गए मुझे आप लोगों से ही मिलना था आप से ही बात करनी थी ऐसे क्या बात होगी गुरुजी कोई दिक्कत परशानी प्रदान जी मुझे बड़ा दुख हुआ यहाँ पर यह सब देख करके इतनी खतरनाक बिमारी फैली हुई है पूरी दुनिया में और आप लोग बिना मास्क और बिना सामाजिक दूरी के बैठे हुए बड़ी खतरनाक बिमारी है चोटे से पिसान उसे फैलती है पता भी नहीं लगता आप चंता ना करो यो गलत फैमी है यही तो गलत फैमी है इसी गलत फैमी की वज़े से तो बड़े-बड़े देश बरबाद हो गए कोरोना से इसलिए मैं इस बीमारी के बारे में आप सब लोगों को जागरूप करने के लिए स्कूल की तरफ से और सरकार की तरफ से आया हूँ इस बीमारी से हम बच सकते हैं छोटी-छोटी चीज़ें करके बच सकते हैं इससे बचने के लिए बस आप बार-बार हाथ दोए साबून से या साबून अगर आसपास उप्रब्द नहीं है तो आप अलकोहलिक सनिटाइजर से हाथ दूल सकते हैं आप लोग सामाजिक दूरी से बैठें मास्क लगा करके बैठें बार-बार अपने हाथों को सनिटाइज करें तो इस बीमारी से बच सकते हैं हम लोग यह जो बिसानू है यह चूने से, खासने से, छीकने से फैलता है अगर हम धोगज की दूरी रखेंगे, तो इस बिसानू को रोक सकते हैं, क्योंकि यह बहुत ज़्यादा दूर हवा में जा नहीं सकता है गुरुजी इसमें हम और का कर सके हैं? यह नसीमा आपा हमारी SMC की अध्यक्ष भी हैं तो ऐसा कर लेते हैं, इस बिमारी के बारे में विचर्चा हो जाएगी और बाकी सारी आपदाओं के बारे में विचर्चा हो जाएगी मैं ऐसा करता हूँ, एक डॉक्टर साब को भी बुला लेता हूँ वो इस बिमारी के बारे में और खुल के बता सकते हैं और एक आपदाभी बाग से भी किसी को बुला लेता हूँ वो बाकी आपदाएं जो हमारे गाओं में आती हैं हमारे आसपास जो चीजें हैं उसके बारे में बिस्तार से बता सकेंगे आप लोगों को तो कल ग्यारा बज़े स्कूल में बैठाक बुला लेते हैं कि लोगों को हम बोल देंगे माँ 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 ठीक है ठीक है आई है महमारी संकट बड़ा है भारी इसको दूर भगाने की कर लो सब तैयारी कोरोना हराना है देश समाज बचाना है कोरोना हराना है देश समाज बचाना है आई है हमारी संकट बड़ा है भारी इसको दूर भगाने की कर लो सब तैयारी दो गज की दूरी मास्क है जरूरी वेक्सीन लगवाओ सुरक्षा होगी पूरी कोरोना हराना है देश समाज बचाना है कोरोना हराना है मासारदे को नमन करते हुए हमारी परमसम्मानित डॉक्टर कुसुमपन जी, आपदा भिबाक से आए हुए हमारे डॉक्टर मेंदोला जी, हमारे ग्रामपरदान जी और हमारी SMC की अध्यक्षा नसीमा आपा जी मैं आप सब लोगों का अपने विध्याले में इस SMC की बैठक में हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूँ देखिए इस बिमारी का क्या है कि इससे देश ही क्या पुरे विदेशों तक सारी दुनिया में बहुत बड़ी आपदा के रूप में ये फैली है इससे हमारे व्यवसाय बंद हो गए हमारे स्कूल बंद हो गए हमारे बच्चों की सिक्षा परवावित हुई और इसलिए सरकार ने PME बिद्या चैनल ग्यानदीब चैनल और हमारे डिस्ट टीवी से धूर दर्शन से और बहुत सारे अन्यमादिमों से कक्षा एक से ले करक और उच सिक्षा तक कारिक्रमों का परसारण किया बच्चों के लिए ताकि उनकी सिक्षा दिक्षा प्रवावित नो हो और इसलिए हमारे विद्याले में SMC की बैठकों के द्वारा कैसे हम इस बिमारी से और अन्यापदाओं से बच सकते हैं इनकी जागरूगता के लिए म में दोला जागरूग करें तो इसी करम में मैं डॉक्टर कुसुम पंजी से अग्रे करूँगा कि आप आएं और इस बिमारी के बारे में लोगों को जागरूग करें नमस्कार COVID-19 के बारे में तो पहले से ही आपको गुरूजी ने बहुत कुछ बता दिया है लेकिन कुछ खास बाते हैं जो मैं आप सबको फिर से बताना चाहती हूँ आप सबको समझाना चाहती हूँ पहले तो हम अपनी सुरक्षा स्वयम करें अगर हम अपनी सुरक्षा करेंगे तो हम और लोगों को भी बचा पाएंगे COVID-19 के कहर से साथी साथ हम अगर देखते हैं कि हमारे घर में किसी को बुखार है, जुखाम है, खासी है तो उससे दूरी बनाने का प्रियास करें और उसको ले जाकर उसका COVID-19 टेस्स जरूर करवाएं और अगर उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आती है तो उसे अपने घर में कॉरिंटीन करें, अलग से रखें उसकी सही से देखभाल करें और डॉक्टर की सलहा लें इसके साथ ही सामाजिक दूरी बनाएं और भीड़भार से बचें अपने हातों को बार-बार सेनेटाइज करें समय समय पर अपने हातों को साबुन से धोते रहें डॉक्टर साइबा, वैसे तो करोना का कोई केस हमारे गाओं में आया नी लेकिन कुछ ऐसा वताओ कि करोना आवई ना आपने बिल्कुल सही पुछा नसीमा आप अगर कोई व्यक्ति आपके गाओं में बाहर से आता है तो सबसे पहले उसका कोविड टेस्क कराए अगर उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव है तो उस व्यक्ति को कॉरिंटीन करे और अगर उसकी रिपोर्ट नेगिटिव आती है तो आप लोग उससे मिल जूल सकते हो ऐसा करने से वो व्यक्ति भी सुरक्षित रहेगा और आपका गाओं भी सुरक्षित रहेगा और बचाओ का सबसे मजबूत और सुरक्षित तरीका है वैक्सिनेशन और हम सभी लोगों को समय पर वैक्सिनेशन करा लेना चाहिए हमारी सरकार ने कई जगा पर मुफ्त वैक्सिनेशन केंद्र लगाए है और सरकार द्वारा मुफ्त वेक्सिनेशन का सबसे बड़ा अभियान हमारे देश में चलाया जा रहा है डाक्टर साब अब यो कोरोणा का तो मारे गवं में इतना डर नी है लेकिन आप दाय मारे आप होता है आप दाय है, बाड है, भूकंप है, भूसकलन है आपदाओं के बारे में तो आपको मेंदूला जी ही बता सकते हैं मैं आपको सिर्फ कोविट-19 के बारे में बताने आई थी, धन्यवाद धन्यवाद डॉक्टर कुसुम पंजी और आप मैं आपके सामने आमदित कर रहा हूं डॉक्टर मेंदूला जी को, आप आपदा बिभाग से हैं और आपको आपदाओं के बिशे में बिश्चित जानकारी देंगे डॉक्टर मेंदूला जी, आपका स्वागत है प्रणाम आप सभी को आपदाओं जब भी आती है, अपने साथ बहुत सारी समस्याइं लेकर आती है इन समस्याओं को हम किसी हद तक दूर कर सकते हैं अपने आपदा प्रवंधन के द्वारा देखिए, आपदा के लिए आपको हमेशा तीन चीज़े ध्यान में रखनी चाहिए एक आपदा से पहले और एक आपदा के बाद प्राक्विक चिकत्सा और आपदा के बाद का प्रवंधन और आपदाओं भी कई प्रकार की होती है जैसे बादनों का फटना, भूस खलन, बाड, बिजली का गिरना, भूकंप और जंगली पशों का आक्रमन मगर एक आपदा तो बिल्कुन नहीं आई है वो है साइबर क्राइम मैं आपको इन आपदाओं के बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारी देने की कोशिश करूँगा जैसे भूकंप जब भी भूकंप आता है तो आप किसी आड के नीचे खड़े होने की कोशिश करें टेबल के नीचे, पलंग के नीचे या आप घर से बाहर आ सकें तो वो सबसे अच्छा है और दूसरी आपदा है बार जब भी बार आती है आप अपना जरूरी और कीमती समान लेकर उचे स्थानों पे जाने की कोशिश करें अगर पास में उची बिल्डिंग हो तो उसकी छट में जाने की कोशिश करें और तीसरी समझ से है बादल का फटना बादल फटने पे एक साथ बहुत सारा पानी एक ही जगें पर बहना शुरू हो जाता है तो सबसे पहले आपको ये करना है कि बहावाली जगे से अपने को सुरक्षित उची जगे पर ले जाने की कोशिश करें और नदी और नालों से अपने को दूर रखें और चौती समस्या है बिजली का गिरना जब भी आपको लगे कि बस बिजली गिरने वाली है तो सबसे पहले तो आप अपने को उचे पेडों और बिजली के खंबों से दूर रखें और अगर आप खुली जगे पर हों तो अपने गुटनों के बीच में अपने सर को छुपा कर उकडू बैढ जाएं और पांचवी समस्या है जगली जानवरों का आक्रमन जब भी कहीं आपको ऐसा लगता है कि यहाँ पर जगली हातियों, भालू और बाग का खत्रा बढ़ रहा है तो सबसे पहले वन विभाग को सूचित करें और अपने पास कुछ पटा के रखें उनको बजाने से ताकि जगली पशु भाग सकें और खास कर बाग से बचाओ के लिए अपने घर और गाओं के आसपास की जाडियों को साफ करके रखें ताकि बाग वहाँ छुप न सके और आखरी समस्या है साइबर क्राइम आज कल बच्चे मोबाइल और इंटरनेट का बहुत ज़्यादा प्रियोग कर रहे हैं उससे उनके साइबर क्राइम में फसने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो आप अपने बच्चे पर हमेशा नजर रखें अगर आपको यह लगता है कि आपका बच्चा गुंसुम है उदास है तो हो सकता है कि वो साइबर क्राइम की चपेट में है तो उसकी काउंसिलिंग करें उससे खुलकर बात करें और उससे मित्रवत वेवहार करें देखिए आपदाएं तो बहुत सारी हैं आप आपदाओं को रोक नहीं सकते लेकिन अगर हम थोड़ी सी सावधानी रखें तो अपना बचाओ कर सकते हैं ताकि हमें कम से कम हानी पहुँचे धन्यवाद धन गहने ले सुरक्षत इस्तान को जाओ